नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि जहां भी हैं वहां पर आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बेहतरीन होंगे, खूब सारे मज़े कर रहे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं हमारी जो हिंदी व्याकरण की हमने एक श्रृंखला को शुरू किया है, उसमें अध्याय तेरह की आज हम बात करेंगे, जिसका शीर्षक है काल यानी टेंस। शायद ही कोई ऐसा विद्यार्थी होगा जो टेंस नाम से परिचित नहीं होगा। अक्सर एक ऐसा माहौल हमारे विद्यालयों में और हमारी कक्षाओं में बन जाता है कि जब भी हम अंग्रेज़ी सीखने की बात करते हैं, चाहे वह अंग्रेज़ी व्याकरण हो, इंग्लिश ग्रामर हो, या फिर कह लीजिए कि इंग्लिश स्पोकन क्लासेस हो, तो सबसे पहले अक्सर शुरुआत जो है वो टेंस से ही की जाती है, है ना, मुख्य तौर पर। तो टेंस से आप सभी परिचित होंगे। लेकिन आज हम हिंदी व्याकरण में टेंस यानी काल को समझने वाले हैं। तो चलिए फिर देर नहीं करते हैं और शुरू करते हैं और देखते हैं कि काल यानी समय का अर्थ क्या होता है हिंदी व्याकरण में। सबसे पहले हमें दिया हुआ है कि ये जो नीचे कुछ वाक्य लिखे गए हैं इनको हमें पढ़ना है और इनमें जो क्रियाओं का प्रयोग हो रहा है उस पर हमें ध्यान देने के लिए कहा जा रहा है। क्रियाओं पर ध्यान देना है मुख्य रूप से, ठीक है। अब मैं पहला वाक्य आपके सामने पढ़ता हूँ, ध्यान दीजिएगा। लिखा है, भारत पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र हुआ था। और दूसरा वाक्य है, कल हम जयपुर जाएंगे। अब यहाँ पर आप देखिए कि जो पहला वाक्य है वह हमें एक घटना की जानकारी दे रहा है, हमें एक विषय वस्तु का ज्ञान करा रहा है और ये कह रहा है कि हुआ था, यानी यह बीते हुए समय की बात हो रही है। और वहीं दूसरे वाक्य में जो बात हो रही है उसमें लिखा है जाएंगे, यानी जो जाएंगे ये जो शब्द है ये हमें बता रहा है कि भविष्य की बात यहाँ पर हो रही है। तो इस वाक्य में हुआ था और जाएंगे ये आने वाले समय का बोध कराते हैं। क्या जाएंगे, और हुआ था बीते हुए समय का बोध करा रहा है। तो ये क्रियाएं काम के होने के अलग-अलग समय का हमें बोध करा रही हैं, बिल्कुल बात सही है। और हुआ था बीते हुए काल का यानी बीते हुए समय का, और जाएंगे आने वाले समय का बोध कराते हैं। तो अगर आपको परिभाषा देनी हो काल की यानी टेंस की, तो आप क्या देंगे कि क्रिया के जिस रूप से कार्य संपन्न होने के समय का बोध हो उसे हम काल कहते हैं। यानी क्रिया का वह रूप जो हमें इस बात की जानकारी देता हो, खबर देता हो कि जो कार्य है वो पूर्ण हो गया है। तो कार्य के होने का बोध करवाने वाला, जो कह लीजिए काम के होने का अलग-अलग समय का बोध कराती हैं, ऐसी क्रियाओं को हम क्या कहते हैं, हम जो है वो काल के अंतर्गत रखते हैं, जिनसे समय का बोध होता है, क्रिया के उन रूपों को, ठीक है। अब हम बात करते हैं काइंड्स ऑफ टेंस यानी काल के भेद की। तो काल के भेद की चर्चा करते हैं। मुख्य रूप से तीन भेद हैं, ये आपको ध्यान रखना है। पहला है भूतकाल, फिर है वर्तमान काल और फिर है भविष्य काल। जो भूतकाल है उसे हम कहते हैं पास्ट टेंस, वर्तमान काल को कहेंगे प्रेजेंट और भविष्य को कहेंगे फ्यूचर टेंस। तो भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल तीनों से आप परिचित हैं। भूत से तात्पर्य है जो बीत गया है, और वर्तमान से तात्पर्य है जो अभी प्रेजेंट में है, और भविष्य काल से तात्पर्य है जो कि होने वाला है। अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम भूतकाल पर चर्चा करते हैं। लिखा है कि क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय में कार्य करने के होने का बोध हो, यानी जिसमें हमें यह पता चलता हो कि यह जो कार्य है ना, यह पहले किया जा चुका है, यानी बीते हुए समय की बात होगी, तो उसे हम भूतकाल कहते हैं। जैसे वाक्य देखिए, लिखा है हम खेल रहे थे, मोहित ने पत्र लिखा। तो यहाँ पे जो ये वाक्य है ये आपको क्या बता रहे हैं? ये बता रहे हैं कि जो कार्य है, जो क्रिया है, वो हो चुकी है, है ना, उसके हो जाने का बोध हो रहा है। तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पर भूतकाल की बात हो रही है। ये तो रहे भेद जिन पे हम चर्चा कर रहे हैं। अब इन भेदों के भी उपभेद हैं, जैसे भूतकाल के छह उपभेद हैं। अब ये छह उपभेद को समझ लेते हैं। सबसे पहला है सामान्य भूतकाल। अब आप कहेंगे ये सामान्य भूतकाल का मतलब क्या है, तो समझिए इसमें क्या होता है ना कि सामान्य रूप से जब कोई काम हो गया है बीते समय में, तो आप कहेंगे कि सामान्य भूतकाल से संबंधित यह वाक्य है। जैसे बहुत ही सरल सरल वाक्य इसमें रहेंगे, जैसे मयंक ने पत्र पढ़ा, कितनी सरल सी बात है ना, मयंक ने पत्र पढ़ा, बहुत सरलता से हमने लिख दिया। सोनम ने खाना खाया। तो आप देख पा रहे हैं कि ये जो है सामान्य भूतकाल को बताने वाले वाक्य हैं। जैसे लिखिए, यहाँ पे मैंने परिभाषा पे मैं अंडरलाइन करता हूँ, हाईलाइट करता हूँ, लिखा हुआ है क्या, क्रिया के जिस रूप से काम के बीते हुए समय में सामान्य रूप से होना पाया जाता है उसे सामान्य भूतकाल कहा जाता है। ठीक है ना। अब हम देखेंगे आसन्न भूतकाल। अब ये आसन्न भूतकाल क्या होता है? इसका मतलब यहाँ पे है कि भूतकाल से कोई काम की शुरुआत हुई है और अभी-अभी वो काम समाप्त हुआ है, जस्ट अभी हुआ है, तब आप कहेंगे कि ये आसन्न भूतकाल है। जैसे वाक, जब हम उदाहरण देखेंगे ना, एग्जाम्पल, तो और अच्छे समझ जाएंगे। जैसे लिखा है मैंने कहानी सुनी है, रिया ने पुस्तक पढ़ी है। तो रिया ने पुस्तक पढ़ी है अर्थात उसने पढ़ना तो एक समय में चालू किया था और अभी-अभी उसने पुस्तक पढ़ ली है ना। तो ये जो है ये आरंभ होकर भूतकाल में क्रिया जो है अभी-अभी समाप्त हुआ है काम, तो आप कहेंगे कि ये आसन्न भूतकाल को बता रहा है। यहाँ पे लिखा है इससे यह पता चलता है कि काम भूतकाल में आरंभ होकर अभी-अभी समाप्त हुआ है।
दोनों वाक्य आपको समझ में आ गए। अब देखिए यहाँ पे लिखा है पूर्ण भूतकाल। अब ये पूर्ण भूतकाल क्या होता है? पूर्ण भूतकाल में क्या है कि क्रिया के जिस रूप से ये पता चले कि काम भूतकाल में ही पूरा हो गया था, उसे पूर्ण भूतकाल कहते हैं। यानी पहले ही हो गया, पास्ट में ही पूरा काम हो गया। जैसे मोहित ने खाना खाया था, मैंने पत्र लिखा था। यहाँ पे हमें स्पष्ट रूप से पता चल रहा है कि ये जो उदाहरण है ये हमें क्या बता रहे हैं कि जो कार्य है वो पहले ही हो चुका है, पूरा हो गया है। और सबसे विशेष बात यह है कि पूर्ण काम हो चुका है। मैंने पत्र लिखा था तो लिखा था, काम पूरा हो गया। मोहित ने खाना खाया था तो खाया था, काम पूरा हो गया। इसे हम पूर्ण भूतकाल कहेंगे। तो सामान्य भूतकाल क्या है, आसन्न भूतकाल क्या है और पूर्ण भूतकाल क्या है, ये भी हमने जाना और अब आप इनमें अंतर को भी समझ गए होंगे। वैसे ही अब हम बात करते हैं अपूर्ण भूतकाल की। अब ये अपूर्ण भूतकाल नाम से स्पष्ट है, जो पूर्ण नहीं हुआ अभी तक। जैसे इसमें यह तो पता चलता है कि काम भूतकाल में हो रहा था, यानी पहले हो रहा था, पर पूरे होने का समय नहीं पता चलता। उदाहरण से समझिए, जैसे अमन पढ़ रहा था, अब कब तक पढ़ रहा था, क्या अभी भी पढ़ रहा है, इस बात की जानकारी नहीं है। यानी हमें समय का पता नहीं चल पा रहा है। इसमें कौन से समय का पता नहीं चल रहा है। भूतकाल में हो रहा था काम ये तो पता चल गया, लेकिन ये काम पूरा कब हुआ इस समय का पता नहीं चल रहा। तो आप इसे कहेंगे अपूर्ण भूतकाल, इम्परफेक्ट पास्ट टेंस। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए लिखा है प्रिया सो रही थी। अब प्रिया सो तो रही थी लेकिन अभी भी सो रही है, हो सकता है, तो इसका पता नहीं चल पाया। ठीक, यानी भूतकाल में काम हुआ ये तो पता चल गया, लेकिन पूरे होने का पता काम का अभी हमें नहीं चल पाया। इसके बाद में एक है संदिग्ध भूतकाल। अब ये संदिग्ध भूतकाल क्या होता है? जब क्रिया के भूतकाल में होने के बारे में संदेह होता है, डाउट होता है, उसे आप कहेंगे संदिग्ध भूतकाल। इसे भी थोड़ा उदाहरण से समझिए, जैसे बस चली गई होगी, उसने कहानी सुनाई होगी, रोहन ने खाना खा लिया होगा, मयंक स्कूल चला गया होगा। ऐसे तमाम वाक्य जिसके बारे में हम ये कह तो रहे हैं कि यह काम हो गया होगा पहले, लेकिन हम इसीलिए कह रहे हैं हो गया होगा शायद क्योंकि हमें पता नहीं है, डाउट है, संदेह है, संदिग्धता है कि काम हो गया होगा, लेकिन हो गया है या नहीं हो गया ये पूरी तरह आश्वस्त होकर नहीं कहा जा सकता। तो आप इसे कहेंगे संदिग्ध भूतकाल। जब क्रिया के भूतकाल में होने के बारे में संदेह हो तब वहां पर संदिग्ध भूतकाल पाया जाता है। स्पष्ट है। इसके बाद में भूतकाल का जो अंतिम उपभेद है वो है हेतु हेतुमद भूतकाल। अब आप कहेंगे क्या अजीब नाम है, हेतु हेतुमद भूतकाल, यानी इसका क्या मतलब है? इसमें क्या होता है कि एक क्रिया किसी दूसरी क्रिया पर आधारित होती है, यानी अगर दूसरी क्रिया ना हो तो पहली क्रिया का कोई अर्थ ही नहीं रहेगा, उसे हम हेतु हेतु मद भूतकाल कहेंगे। हेतु मतलब कारण, फिर दूसरे कारण पर निर्भर है, इसलिए दो बार यहाँ पे हेतु हेतु है। इसके उदाहरण देखिए, लिखा है यदि वर्षा होती हो फसल अच्छी होती, यदि वर्षा होती तो फसल अच्छी होती, यानी फसल का अच्छा होना निर्भर करता है किस बात पर? वर्षा के होने पर, यानी एक क्रिया दूसरी क्रिया के कारण पर, रीजन पर आधारित है, हेतु पर आधारित है। समझ गए आप? दूसरा वाक्य देखिए और अच्छे से स्पष्ट हो जाएगा। क्या है दूसरा वाक्य? यदि वे परिश्रम करते तो सफल हो जाते, यानी सफल होना परिश्रम के करने पर निर्भर कर रहा है। बात स्पष्ट है, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। तो आप परिभाषा में क्या लिखेंगे इसकी, कि जहां भूतकाल की एक क्रिया किसी दूसरी क्रिया यानी कारण पर आधारित हो, वहां हेतु हेतुमद भूतकाल होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं और भूतकाल के बाद बात करते हैं वर्तमान काल की, कि वर्तमान काल क्या होता है। ठीक है, अब देखिए, क्रिया के जिस रूप से काम के चल रहे समय का बोध हो उसे वर्तमान काल कहते हैं, यानी काम चल रहा है। जैसे लिखा है मैं जाता हूँ, वह पढ़ रहा है, यानी अभी भी पढ़ रहा है, तो काम प्रेजेंट में हो रहा है, वर्तमान में हो रहा है, तो कहेंगे कि बात वर्तमान काल की हो रही है। अब भूतकाल के छह उपभेद थे, वर्तमान काल के तीन मुख्य उपभेद हैं। याद रखिए कि मैं मुख्य उपभेद कह रहा हूं, है ना। कौन कौन से हैं? पहला है सामान्य वर्तमान, दूसरा है अपूर्ण वर्तमान और तीसरा है संदिग्ध वर्तमान। सबसे पहले बात करते हैं सामान्य वर्तमान की। इसमें क्या होता है? क्रिया के जिस रूप में वर्तमान काल की क्रिया का सामान्य रूप से होना पाया जाता है उसे सामान्य वर्तमान कहते हैं, जिसमें ता है ती है आता हो। जैसे मैं जाता हूँ, सौरभ पढ़ता है, लक्ष्मी खेलती है, है ना, इस तरह से। तो आपको समझ में आया है कि ये जो है एकदम सामान्य वर्तमान काल की बात हो रही है। अब ये अपूर्ण वर्तमान क्या है? अपूर्ण वर्तमान वह है जिसमें क्रिया के जिस रूप से ये पता चल जाए कि क्रिया अभी चालू है, यानी अभी पूर्ण नहीं हुआ काम, अभी भी क्रिया चल रही है, उसे वर्तमान काल कहते हैं। कौन सा? अपूर्ण वर्तमान काल, क्योंकि अभी भी क्रिया चालू है। जैसे मैं पढ़ रहा हूँ, बच्चे खेल रहे हैं, सोहन खाना खा रहा है। इससे क्या समझ में आ रहा है? खिलाड़ी खेल खेल रहे हैं। इससे स्पष्ट है ना कि कार्य अभी भी चल रहा है, तो कार्य पूर्ण नहीं हुआ इसलिए उसे हम अपूर्ण कहेंगे, और काल है वर्तमान तो हो जाएगा अपूर्ण वर्तमान काल। ठीक, इसके बाद में है संदिग्ध वर्तमान। अब ये संदिग्ध वर्तमान क्या है? क्रिया के जिस रूप से वर्तमान काल की क्रिया के होने में संदेह का बोध होता होगा। किसका बोध होता है? संदेह का, डाउट का, उसे संदिग्ध वर्तमान काल कहते हैं। जैसे सुधा पढ़ती होगी, वह जाता होगा, वह खेल रहा होगा। इससे स्पष्ट हो जाता है ना कि ये जो है अभी भी डाउटफुल सिचुएशन है, कंफर्म नहीं है कि हो ही रहा है, है ना। तो यहाँ पे ये संदिग्ध वर्तमान में आएगा। स्पष्ट है? मुझे उम्मीद है कि हमें अब वर्तमान काल भी समझ में आ गया। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं भविष्यत काल की, यानी फ्यूचर टेंस की। इसमें बताया है कि आने वाले समय का बोध कराने वाला, जो समय आने वाला है उसके बारे में बताने वाला, क्रिया के जिस रूप से कार्य के भविष्य में होने का बोध हो उसे भविष्यत काल कहा जाता है। जैसे आकाश स्कूल जाएगा, मैं पत्र लिखूंगा, भविष्य की बात है, तो ये भविष्य काल है। इसके भी तीन प्रमुख उपभेद हैं। पहला है सामान्य भविष्य काल। इसमें आप जानते हैं कि सामान्य रूप से होने का बोध होगा कि भविष्य में काम होगा, उसे कहेंगे जैसे वह दिल्ली जाएगा, मैं पुस्तक पढ़ूंगा, वह खाना खाएगी, वगैरह वगैरह। फिर है संभाव्य भविष्यत काल। संभावित से तात्पर्य क्या है कि जिसमें संभावना प्रकट होगी क्रिया के होने की, वो भी भविष्य में, उसे कहेंगे। जैसे शायद आज वर्षा हो, शायद वे आज आए। यहाँ पे शायद शब्द जो है संभावना को प्रकट कर रहा है, हो सकता है कि ऐसा हो जाए और नहीं भी, इसीलिए इसे संभाव्य भविष्यत काल कहते हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे कि बताइए संभाव्य भविष्यत काल क्या है, जरा एक परिभाषा दीजिए एक लाइन में, तो आप क्या कहेंगे? जब आने वाले समय में क्रिया के होने या करने की संभावना पाई जाए, वहां संभाव्य भविष्यत काल होता है। फिर उदाहरण दे दीजिएगा, ठीक है ना। इसके बाद में है हेतु हेतुमद भविष्यकाल। अब इसका क्या मतलब है, ध्यान से सुनिएगा। जब भविष्यकाल की क्रिया दूसरे पर निर्भर हो तब हेतु हेतुमत भविष्यकाल होता है। जैसे राकेश जाएगा तो शांति होगी, दीदी आएगी तो जन्मदिन का केक कटेगा। स्पष्ट है, यहाँ पर निर्भरता प्रकट की जा रही है एक से दूसरे कार्य पर। अगर राकेश जाएगा ही नहीं तो शांति होगी कैसे? यानी शांति का होना राकेश के जाने पर निर्भर कर रहा है। दीदी आएगी नहीं तो जन्मदिन का केक कटेगा कैसे? यानी जन्मदिन का केक दीदी के आने पर निर्भर कर रहा है, इसीलिए इसे हेतु हेतुमद भविष्यकाल कहा जा रहा है। ठीक, अब कुछ तथ्य स्मरणीय है, इन्हें भी देख लेते हैं। जैसे क्रिया के जिस रूप से कार्य संपन्न होने का समय का बोध हो उसे काल कहते हैं। काल के तीन भेद हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यकाल। जो बीते हुए समय में कार्य के होने का बोध कराए उसे भूतकाल कहते हैं, जो बीत गए समय की बात करता हो। जो वर्तमान समय में कार्य के होने का बोध कराए उसे वर्तमान काल कहेंगे। वैसे ही जैसे जो आने वाले समय में कार्य के होने का बोध कराए तो उसे भविष्यकाल कहते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। अब आपसे मैं एक छोटा सा यहाँ पर प्रश्न पूछना चाहता हूँ, ठीक है। मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि हेतु हेतुमद भूतकाल क्या होता है। मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, हेतु हेतुमद भूतकाल क्या होता है। इसका एक उदाहरण भी अगर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दे देंगे तो मैं समझ जाऊंगा कि आपको बात समझ में आ गई है। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर ऐसा है तो आप अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर इस प्रश्न का उत्तर मुझे दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों के साथ साझा कीजिएगा ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को, समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी मेरी आपसे जल्दी मुलाकात होगी अगली नई जानकारी के साथ में अगले नए वीडियो में, और तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।